Welcome to Study Watch. The Invention of Vita Wonk. Vita Wonk की खोज। इन्वेंशन का मतलब क्या है? जैसा हम जानते हैं इसका मतलब होता है खोज, जिसे हम डिस्कवर कहते हैं। ठीक है, Vita Wonk की खोज। ये कहानी एनसीईआरटी की, इसकी इंग्लिश की बुक Honeycomb का ये सातवां चैप्टर है। इसके पहले के चैप्टर्स की वीडियो बना दी गई है, उसे आप देख सकते हैं। चलिए देखते हैं इस कहानी में क्या है। बिफोर you read, आप पढ़ें इससे पहले, आपके पढ़ने से पहले। Who are the oldest people you know, सबसे बूढ़ा आदमी कौन है जिसे आप जानते हैं। ओल्डेस्ट पीपल का मतलब क्या है? सबसे बूढ़े लोग कौन हैं जिसे आप जानते हैं। What are the oldest things you have, कौन सी चीज़ आपके पास, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं आपके पास जो सबसे ज़्यादा पुरानी हैं, या फिर सबसे पुरानी चीज़ें कौन सी हैं आपके पास। इन your house, आपके घर में, इन your city, आपके शहर में, टाउन और विलेज, आपके कस्बे और गांव में सबसे पुरानी चीज़ें कौन सी हैं। How old are they, वो कितनी पुरानी हैं। अगर आपके पास पुरानी चीज़ें हैं तो वो कितनी पुरानी हैं। Have you ever wished that you were older, have you ever wished, क्या कभी आपने आशा की है, क्या कभी आपने ऐसा सोचा है दैट कि you were older, कि आपकी उम्र ज़रा सी ज़्यादा होती, आप अपनी उम्र से थोड़ा सा बड़े होते। Have you wished that you could grow up in a hurry, have you wished, क्या कभी आपने इसकी इच्छा की है, ऐसी आशा की है दैट कि you could grow in a hurry, कि आप जल्दी से बड़े हो जाएं। कभी आपने ऐसा सोचा है कि आप जल्दी से बड़े हो जाएं। इन अ हरी का मतलब क्या है? वेरी क्विकली, बहुत जल्द। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। Mister Willy Wonka begins by inventing Wonka Vita which makes people younger. Mister Willy Wonka begins, Mister Willy Wonka शुरुआत करते हैं, बिगिंस का मतलब क्या है? शुरुआत करते हैं, बाय इन्वेंटिंग वोंका वीटा, वोंका वीटा की खोज करके वो शुरुआत करते हैं। वोंका वीटा क्या है? जैसे हम लोग बॉर्नवीटा वगैरह पीते हैं तो उसी तरह हम कह सकते हैं कि ये भी कोई जादुई पेय है। तो वो वोंका वीटा की खोज करके वो शुरुआत करते हैं। वोंका वीटा क्या करता है, उसका काम क्या है? विच मेक्स पीपल यंगर, जो लोगों को छोटा करता है, जो लोगों की उम्र कम करता है। यंगर का मतलब यहाँ पर क्या है? छोटा। ठीक है, तो वो वोंका वीटा की खोज करके अपनी शुरुआत करते हैं जो लोगों को छोटा करता है, लोगों की उम्र कम करता है। बट लेकिन वोंका वीटा is to strong, लेकिन ये जो वोंका वीटा है ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, उसका जो असर है वो बहुत तेज़ी से होता है। ठीक, सो इसलिए सम पीपल डिसअपियर, इसलिए कुछ लोग अदृश्य हो जाते हैं। डिसअपियर का मतलब क्या है? अदृश्य या फिर गायब, इसलिए कुछ लोग गायब हो जाते हैं। Because क्योंकि देयर एज बिकम्स माइनस, क्योंकि उनकी उम्र माइनस में चली जाती है। उनकी उम्र क्या हो जाती है? माइनस में चली जाती है। कैसे जाती है देखते हैं। One person actually becomes minus eighty seven, एक आदमी, वन पर्सन एक्चुअली बिकम्स, एक आदमी वास्तव में उसकी उम्र माइनस एट्टी सेवन हो गई है, यानी माइनस एट्टी सेवन यानी सत्तासी वर्ष वो पीछे चला गया। Which means, जिसका मतलब है, which means का मतलब क्या है, जिसका मतलब है he is got to wait eighty seven years before he can come back. He is got to wait eighty seven years, उसे सत्तासी साल, सत्तासी वर्ष उससे इंतज़ार करना पड़ेगा। He can come back, वो वापस आ पाए इससे पहले उसे, बिफोर का मतलब क्या है, पहले, वो वापस आ पाए इससे पहले उसे सत्तासी साल का इंतज़ार करना पड़ेगा। ठीक, तो इसमें हमने देखा कि Vita Wonk की खोज करके मिस्टर विली वोंका अपनी शुरुआत करते हैं। Vita Wonk एक ऐसा पेय पदार्थ है जिसको पीने से लोगों की उम्र कम हो जाती है, और लेकिन ये Vita Wonk जो उन्होंने बनाया था वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था और उसको पी करके लोग डिसअपियर भी हो जाते थे क्योंकि उनकी उम्र माइनस में चली जाती थी। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। Mister Willy Wonka must invent a new thing. Mister Willy Wonka को अब नई चीज़ ईजाद करनी पड़ेगी, नई चीज़ की खोज करनी पड़ेगी। इन्वेंट का मतलब जैसा मैंने आपको बताया खोज, ईजाद, ठीक है, डिस्कवर। तो यहाँ पर मिस्टर विली वोंका को अब नई चीज़ खोजनी पड़ेगी। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। Mister Wonka said, mister Wonka ने कहा, so once again I rolled up my sleeves, इसलिए मैंने एक बार फिर अपनी आस्तीन मोड़ ली। रोल्ड माई स्लीव्स का मतलब क्या है, अपनी आस्तीन मोड़ ली, इसका मतलब क्या है, मैं तैयार हो गया। एंड सेट टू वर्क, और काम करने लगा। सेट टू वर्क का मतलब क्या है, बिगन टू वर्क। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है बिगन टू वर्क, और मैं काम करने लगा। वंस अगेन, एक बार फिर, आई स्क्वीज्ड माई ब्रेन, मैंने अपना दिमाग निचोड़ा, यानी अप-, मैंने अपने दिमाग का पूरा इस्तेमाल किया। स्क्वीज का मतलब तो ऐसे होता है निचोड़ना, लेकिन यहाँ पर क्या है, अपने दिमाग पर मैंने जोर डाला। Searching for the new recipe, नई रेसिपी की खोज करते हुए, नई रेसिपी की खोज करने के लिए मैंने अपने दिमाग पर जोर डाला। ठीक, एक बार फिर से, I had to create age, मुझे उम्र, मुझे आयु बनानी थी। ठीक है, क्रिएट का मतलब क्या होता है, बनाना, ठीक, और एज का मतलब आयु, मुझे आयु बनानी थी। To make people old, old, older, oldest, हा लोगों को, टू मेक पीपल लोगों को बनाना, ओल्ड बूढ़ा, ओल्ड बूढ़ा, ओल्डर और बूढ़ा, और ओल्डेस्ट और सबसे बूढ़ा, यानी उन्हें, उनकी उम्र मुझे बढ़ानी थी और बढ़ानी थी, इतनी बढ़ानी कि वो सबसे ज़्यादा बूढ़े हो जाएं। हाँ, वो हंसते हुए ऐसा कहते हैं। आई क्राइड, मैं चिल्लाया। क्राइड का मतलब क्या है, चिल्लाना, ठीक है। फॉर, क्योंकि, now the ideas were becoming to come. I cried, मैं चिल्लाया, फॉर क्योंकि, नाउ अब, the ideas were beginning to come, अब मेरे दिमाग में विचार आने शुरू हो गए थे। बिगिनिंग टू कम का मतलब क्या है, आना शुरू हो जाना। आइडियाज़ का मतलब क्या है, विचार, विचारों का आना मेरे दिमाग में शुरू हो गया था। What is the oldest living thing in the world, दुनिया में सबसे पुरानी जीवित चीज़ कौन सी है? ठीक है, लिविंग थिंग का मतलब क्या है? सजीव वस्तु या फिर जीवित चीज़ कौन सी है पूरी दुनिया में सबसे पुरानी? What lives longer than anything else, सबसे ज़्यादा कौन जीता है? ठीक है, सबसे ज़्यादा समय तक जीवित कौन रहता है? ठीक। A tree, Charlie said, Charlie ने कहा एक पेड़, यानी सबसे ज़्यादा कौन जीता है, सबसे पुरानी चीज़ कौन सी है सजीव वस्तु, वो कहता है पेड़। ठीक। Right you are Charlie, Charlie तुम सही हो, you are right Charlie, but what kind of a tree, लेकिन किस तरह का पेड़? Not the Douglas fir, वो तो डगलस फिर नहीं है। Not the oak, वो ओक नहीं है। Not the Kedar, वो केदार भी नहीं है। No no my boy, no, ये सारी चीज़ें नहीं हैं, नहीं मेरे बच्चे, ये सब नहीं है, ये सारे वो पेड़ नहीं है। It is a tree called the bristlecone pine that grows upon the slopes of the Wheeler Peak in Nevada, USA. It is a tree called bristlecone pine, ये एक तरह का पेड़ है जिसे ब्रिसलकोन पाइन कहते हैं। That grows upon the slopes of Wheeler Peak, जो व्हीलर पीक के ढलानों पर उगता है। ठीक है, ग्रोज का मतलब क्या है? उगता है। स्लोप्स का मतलब ढलानों पर। व्हीलर पीक जगह का नाम है नेवादा में, जो यूएसए में है, जो यूएसए के नवादा में व्हीलर पीक के पास उसके स्लोप में ये उगता है, ये ब्रिसलकोन पाइन, यही वो पेड़ है जो सबसे ज़्यादा पुराना होता है। You can find bristlecone pine on Wheeler Peak today, आज भी you can find, तुम पा सकते हो ब्रिसलकोन पाइन को व्हीलर पीक पर, आज भी तुम उसे पा सकते हो। That are over four thousand years old, जो चार हज़ार साल से पुराना है। ठीक है, over four thousand years old का मतलब क्या है? चार हज़ार साल से भी पुराना है, उसे आप पा सकते हो आज भी ब्रिसलकोन पाइन को, अगर तुम वहाँ पर व्हीलर पीक नेवादा में जाओगे यूएसए में तो। This is fact, ये तथ्य है चार्ली, चार्ली ये तथ्य है। Ask any dendrochronologist you like, ask any dendrochronologist you like का मतलब क्या है? तुम चाहे जिस डेंड्रोक्रोनोलॉजिस्ट से पूछो वो तुमको बता देगा। You like का मतलब चाहे जिस डेंड्रोक्रोनोलॉजिस्ट से तुम पूछो वो तुमको बता देगा। डेंड्रोक्रोनोलॉजिस्ट का मतलब होता है जो पेड़ों का अध्ययन करते हैं, ठीक है, एक तरह से कह सकते हैं पेड़ विज्ञानी। ठीक है, डेंड्रो का मतलब होता है ट्री, ठीक है, डेंड्रो का मतलब क्या होता है? ट्री। क्रोनोलॉजिस्ट का मतलब उसके समय के बारे में जो अध्ययन करे, किसी से भी पूछो तुम वो तुमको बता देगा। एंड और look that word up in the dictionary, और इस शब्द को तुम डिक्शनरी में देखो। When you get home, जब तुम घर जाना तो इस वर्ड को तुम डिक्शनरी में देखना। Will you please, कृपया करके इसे देखना तुम ज़रूर। So that started me off, इस तरह मुझे, मैंने अपना काम शुरू किया। I jumped into the great glass elevator, मैं तुरंत ग्रेट ग्लास एलिवेटर पर कूद पड़ा। ये ग्रेट ग्लास एलिवेटर क्या है? ये हो सकता है विटी वोंका की कोई बहुत ही तेज़ चलने वाली जहाज़ हो या फिर कोई ऐसी चीज़ हो, ये मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है, ठीक, मिस्टर विली वोंका का, ठीक, हो सकता है।
And rushed all over the world, और मैं पूरी दुनिया की तरफ चल पड़ा। कलेक्टिंग स्पेशल आइटम्स, विशेष तरह के चीज़ों को इकट्ठा करते हुए, from the oldest living things, जो चीज़ें सबसे पुरानी हैं उनसे मैं स्पेशल चीज़ इकट्ठा करते हुए मैं पूरी दुनिया में चल पड़ा, उस पर्पज़ से मैं चल पड़ा। अब वो कौन-कौन सी चीज़ें इकट्ठा की देखते हैं। A pint of a sap from a 4000 year old bristle cone pine. अब वहाँ से वो पिंट ऑफ सैप लेते हैं 4000 साल पुराने ब्रिसल कोन पाइन से। The toe nail clippings from a 168 year old Russian farmer called Petrovich Grigorovich. ठीक, तो ये नाखून की क्लिपिंग्स लेते हैं, पाँव के अंगूठे के नाखून की क्लिपिंग्स लेते हैं एक रशियन फार्मर से जिसका नाम है पेट्रोविच ग्रिगोरोविच, ठीक, जिसकी उम्र 168 साल है। An egg laid by a 200 year old tortoise, और वो एक अंडा लेते हैं जी किसके द्वारा दिया गया है, जो, जो 200 साल के एक कछुए द्वारा दिया गया है, वो एक अंडा लेते हैं belonging to the king of Tonga, जो टोंगा के राजा से संबंध रखता है। बिलोंगिंग का मतलब क्या है यहाँ पर, जो संबंध रखता है, उस कछुए का वो अंडा लेते हैं जो 200 साल पुराना कछुआ है उसका अंडा। The tail of a 51 year old horse in Arabia, और वो पूंछ लेते हैं 51 साल के अरब के घोड़े का, ठीक है। और क्या लाते हैं, the whiskers of a 36 year old cat called Crumpets, एक क्रम्पेट्स नाम की बिल्ली है जो 36 साल की है, वो उसके विस्कर्स लाते हैं, जो बिल्लियों की मूछें होती हैं, जो जैसे टाइगर हो गया और कैट्स हो गई, उनकी जो मूछें होती हैं उसे विस्कर्स कहते हैं, उसकी विस्कर्स लाते हैं 36 साल की बिल्ली का। An old flea which had lived on crumpets for 36 years, और वो एक फ्ली भी लाते हैं, ठीक है, फ्ली जो, जो जैसी होती है वो उसे भी लाते हैं जो 36 साल की उस क्रम्पेट्स, उस बिल्ली के ऊपर वो रह रही थी, उस फ्ली को भी वो लाते हैं, ठीक है, उसकी भी उम्र इतनी ही है। The tail of a 207 year old giant rat from Tibet, और वो पूंछ लाते हैं किसकी, 200 साल का एक बड़ा चूहा है जो तिब्बत का है, उसकी पूंछ वो लाते हैं। The black teeth of a 97 year old grimalkin living in the cave of a mount Popocatepetl, ठीक, वो वहाँ से क्या कहलाते हैं, एक काला दांत लाते हैं, 97 साल का एक ग्रिमलकिन है जो माउंट के गुफा में रहता है पोपोकैटेपेटल के, ठीक। और the knuckle bones of a 700 year old Katalu from Peru, वो नकल बोन्स लाते हैं, उंगली की हड्डियों जो होती हैं ऊपर की उसे नकल बोन्स कहते हैं। तो 700 साल पुराने एक कटलू का वो नकल बोन्स लाते हैं। कहाँ से लाते हैं वो? पुरु से, ठीक है। जैसे हिंदी में इसे पेरू बोलते हैं, ठीक है ना, पेरू, लेकिन इंग्लिश में इसे पुरु पढ़ते हैं, ठीक। तो वो पुरु से नकल बोन्स लाते हैं, 700 साल पुराने, 700 साल के उनके ये कटलू का, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। All over the world Charlie, Charlie पूरी दुनिया में mister Wonka went on, mister Wonka कहने लगे। वेंट ऑन का मतलब यहाँ पर क्या है? कंटिन्यूड, या फिर उन्होंने आगे कहा, वो कहते गए, उन्होंने क्या कहा? I track down very old and ancient animals, मैंने खोजा बहुत पुराने और प्राचीन जानवरों को, ठीक है। ट्रैक डाउन का मतलब क्या है यहाँ? Found by searching for it, किसी चीज़ को खोज करके ढूंढने को ट्रैक डाउन कहते हैं। तो मैंने बहुत पुराने और प्राचीन किस्म के जानवरों को खोजा, एंड और took an important little bit of something, और मैंने कुछ थोड़ा सा ज़रूरी महत्वपूर्ण चीज़ें from each one of them, और उनमें से कुछ मैंने कुछ ना कुछ उससे महत्वपूर्ण चीज़ें ले ली, ठीक है। जो भी जानवर मैंने पुराने किस्म के और प्राचीन किस्म के जो जानवर मैंने ढूंढे उससे मैंने कुछ ना कुछ ले लिया जो महत्वपूर्ण था। जैसे अ हेयर और एन आईब्रो, जैसे बाल या फिर आईब्रो, ठीक है, भाव। और समटाइम्स, और कभी-कभी क्या होता था, it was more than an ounce और two of the jam scrape from the between its toes while it was sleeping. इसके सोते हुए, वाइल इट वाज स्लीपिंग, यानी जो जानवर थे वो सो रहे थे, तो इनके अंगूठों के बीच में से, ठीक है, फ्रॉम बिटवीन इट्स टोज, इनके अंगूठों के बीच में से, ठीक है, जैम स्क्रैप्ड, मैंने उसको खुरच करके उनकी, अ, जो चीज़ मुझे चाहिए थी वो निकालता था। It was no more than an ounce और टू, और जिसका भार वो बहुत ज़्यादा एक या दो आउंस से ज़्यादा नहीं होता था। तो मुझे जो पुराने जानवर मुझे मिले उनसे मैं कुछ ना कुछ ज़रूरी चीज़ उसमें से ले लेता था, और कभी-कभी मुझे सोते हुए जानवरों से उनके अंगूठों के बीच से, पाँव के अंगूठों के बीच से मुझे स्क्रैच करके भी निकालना पड़ता था कुछ चीज़ें, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। I track down the whistle pig, मैंने विसल पिग खोजा, ठीक है। द बोबोलिंक, बोबोलिंक खोजा, द स्केरॉक, स्क्रॉक खोजा, the polyfrog, polyfrog and the giant curlicue and stinging slug, curlicue खोजा, स्टिंगिंग स्लग खोजा, एंड द वेनमस स्क्वैकल, और मैंने एक वेनमस स्क्वैकल खोजा। Who can spit poison right into your eyes, जो सीधे तुम्हारी आंखों में जहर फेंक सकता है, फ्रॉम फिफ्टी यार्ड्स अवे, पचास गज दूरी से जो तुम्हारी आंखों में जहर थूक सकता है, जहर फेंक सकता है। मैंने उस वेनमस स्क्वैकल जो चीज़ थी उसे मैंने ढूंढा। तो इन सारी चीज़ों पर बहुत ज़्यादा, अ, मतलब निकाल करके कोई फ़ायदा नहीं है, ये सब चीज़ें बस ऐसे इसमें दी गई हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। But there is no time to tell you about them all now, लेकिन अभी मेरे पास उन सब के बारे में मुझे बताने का समय नहीं है, ठीक है। जितनी भी चीज़ें मैंने ढूंढी और खोजी उन सब के बारे में बताने का मेरे पास समय नहीं है, ठीक। चार्ली, चार्ली से वो कहते हैं मिस्टर विली वोंका।
Let me just say quickly that in the end, अंत में मुझे बस जल्दी से इतना कह लेने दो कि after lots of boiling and bubbling and mixing, बहुत ज़्यादा उबलने के और झाग आने के बाद और उसमें बहुत ज़्यादा मिलावट के बाद, एंड टेस्टिंग इन, और इसका परीक्षण करने के बाद, इन माई इन्वेंटिंग रूम, मेरे इन्वेंटिंग रूम में बहुत ज़्यादा ये सारी चीज़ें हो जाने के बाद, वो बॉइलिंग के बाद और बबलिंग यानी झाग के बाद या मिक्सिंग उसे मिलाने के बाद और भी जो भी चीज़ें हुई मेरे रूम में उसको टेस्ट कर लेने के बाद, I produced one tiny cup full of oily black liquid. मैंने प्रोड्यूस, मैंने उत्पन्न किया, मैंने बनाया, ठीक है। यहाँ पर प्रोड्यूस्ड का मतलब क्या है, मैंने बनाया। वन टाइनी कप फुल, एक छोटा चम्मच, ऑयली ब्लैक लिक्विड, ऑयली जैसा था वो, तैलीय था वो, काला liquid, and gave four drops of it, इसका चार बूंद मैंने दिया, to a brave twenty year old Oompa Loompa. मैंने एक, इसका चार बूंद मैंने एक बहादुर बीस साल के ऊम्पा लूम्पा को volunteer to see what happened. एक वॉलंटियर है जो अपने मन से काम करे, वॉलंटियर का मतलब जो अपने मन से काम करे, वो वॉलंटियर था इनके साथ काम करने वाला, उसे उन्होंने दिया टू सी what happened, उसे देखने के लिए कि क्या हुआ, ठीक है, क्या होता है ऐसा देखने के लिए मैंने जो अभी एक लिक्विड बनाया था, इतनी चीज़ों को मिक्स करके टेस्ट करके वो मैंने उसे दिया। What did happen, Charlie asked. Charlie ने पूछा क्या हुआ। What did happen का मतलब क्या है, तब क्या हुआ, चार्ली ने पूछा। It was fantastic, ये बहुत ज़बरदस्त था। फंटास्टिक का मतलब बहुत ज़बरदस्त। क्राइड मिस्टर वोंका, मिस्टर वोंका चिल्ला कर कहते हैं, ज़ोर से कहते हैं। The moment he swallowed it, जैसे ही उसने इसे निगला। The moment का मतलब क्या है, जैसे ही, जिस क्षण, जिस क्षण ये उसे, उन्होंने इसे निगला। He began wrinkling and shrivelling up all over, और वो तुरंत रिंकलिंग, वो सिकुड़ने लगा। रिंकल का मतलब क्या है, सिकुड़ना, ठीक। एंड शिवरिलिंग, और वो मुरझाने लगा। शिवलिंग का मतलब क्या है, विदरिंग, मुरझाने लगा। And his hair started dropping off, और उसके बाल गिरने लगे। And his teeth started falling out, और उसके दांत बाहर निकलने शुरू हो गए, यानी उसके दांत भी गिरने लगे। एंड और बिफोर I knew it, इससे पहले कि मैं कुछ समझ पाता, इससे पहले कि मैं जान पाता, he had suddenly become an old fellow of seventy five. He had suddenly become, वो अचानक ही बन गया था, an old fellow of seventy five, पचहत्तर साल का आदमी। अब वो एक पचहत्तर साल का आदमी बन गया था। वो बीस साल का लड़का अब वो पचहत्तर साल का बन गया था। एंड दस, और इस तरह my dear Charlie, मेरे प्रिय चार्ली, वॉज Vita Wonka इन्वेंटेड, इस तरह से Vita Wonk की खोज हुई। ठीक, तो हमने देखा कि उसका जो मिक्सचर था, जैसे उसने चार ड्रॉप उस ऊम्पा लूम्पा को देता है, उसके दांत गिरने शुरू हो जाते हैं, उसके बाल झड़ने शुरू हो जाते हैं, और अचानक वो बीस साल का लड़का पचहत्तर साल में बदल जाता है। मिस्टर विली कहते हैं कि इस तरह से Vita Wonk की खोज हुई। ठीक है।
इस तरह से ये आपका भी ये सेवन चैप्टर ख़त्म होता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, आप भी किसी को बताना पढ़ाना चाहते हैं तो शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी ज़रूर दबाइएगा। आपके सब्सक्राइब करने से आपको मिलेगी और अच्छी क्वालिटी की वीडियो और हमें मिलेगा हौसला। Thank you.